चलिए, कहता है Shubha limited absorbed Sushma limited with effect एक अप्रैल, यानी शुभा लिमिटेड ने एब्जॉर्ब कर लिया किसको, सुषमा। अब यहाँ पे भी कह रहा है शुभा लिमिटेड विल इशू, तो यहाँ से भी पता चल गया ये अगर इशू कर रही है तो ये खरीदार। तो यहाँ पे पहले सबसे पहले डिसाइड करो कि भैया ये वाली कंपनी कौन सी है और ये खरीदार और बिकने वाला कंपनी। इसके बड़े सारे एसेट्स हैं, इसके बड़े सारे लाइबिलिटी, डिबेंचर, एवेंचर, बड़ी सारी चीजें दे रखी है। एडजस्टमेंट पढ़ते हैं, एडजस्टमेंट पे ध्यान दीजिए। कहता है सुबह लिमिटेड ने डिसाइड किया कि भैया आठ इक्विटी शेयर दे देंगे, पाँच इक्विटी शेयर सुषमा लिमिटेड। बोलता है सुषमा लिमिटेड तुम्हारी कंपनी के जितने भी शेयर है ना, पाँच के बदले मेरे आठ शेयर ले जाओ। आगे कहता है प्रेफरेंस शेयर होल्डर जो भी सुषमा लिमिटेड के नए issue equal number of preference share, तुम जितने तुम्हारे कंपनी में प्रेफरेंस शेयर है उतने ले जाओ। तो अब आप समझो परचेज कंसिडरेशन यहां कौन सा मेथड लग रहा है, नेट पेमेंट मेथड, पेमेंट के हिसाब से हो रहा है। मैंने बोला तेरे को इक्विटी दे देंगे, तेरे को प्रेफरेंस दे देंगे, बात खत्म, निकाल ले भाई तेरा क्या परचेज। आगे कहता है कि डिबेंचर होल्डर को हमने डिसाइड किया कि सेम नंबर देंगे, तो भाई डिबेंचर होल्डर को दे रहे हो तो ये पीसी का पार्ट ही नहीं है। कहता है हम तुम्हारे सारे assets and liability taken over कर लेंगे बुक वैल्यू पे, एक्सेप्ट फिक्स एसेट्स दस परसेंट ज्यादा लेंगे और स्टॉक को इस वैल्यू पे लेंगे। सारे चीजें बुक वैल्यू पे ले रहे हैं, बाकी ये छोड़ के और जो दे रखा है मार्केट वैल्यू इस वैल्यू पे लिया जाएगा। बड़ी आसान सी बात है, जब हम उसके सारे एसेट्स को एक्वायर करेंगे तो मार्केट वैल्यू पे एक्वायर किया जाएगा। मतलब जो एंट्री करेंगे, दूसरी एंट्री थी ना आपकी, जब दूसरी एंट्री करूँगा तो मैं स्टॉक अकाउंट डेबिट लिखूँगा तो एक लाख चौवालीस हजार लिखूँगा, ना कि मैं एक लाख साठ हजार लिखूँगा, ठीक है ना। आगे कहता है export reserve to be keep three year, कह दिया एक्सपोर्ट रिजर्व तीन साल के लिए मेंटेन करना है, तो ये जिम्मेदारी किसकी बन जाएगी, बायर की या सेलर की? सेलर तो रहा ही नहीं ना, तो वो खाली एक्सपोर्ट रिजर्व थोड़ी मेंटेन करता रहेगा। बिक गया कंपनी है ही नहीं, बोलेगा मेरे पास एक्सपोर्ट्स रिजर्व है, तो नहीं, ये जिम्मेदारी बनती है बायर की। जनरल एंट्री करो, बैलेंस शीट बनाओ, सब कुछ करो इसमें। तो सबसे पहले हम यहाँ पे पीसी निकालेंगे, फिर वही दो तीन छोटे मोटे से जनरल एंट्री, फिर उसके बाद बैलेंस शीट बना लेंगे और बैलेंस शीट को मर्ज करना सीख लेंगे हम, ठीक है। चलिए आइए, ये सवाल आपके एग्जाम में पंद्रह नंबर का आ सकता है। चलिए, calculation of purchase consideration, calculation सर कैलकुलेशन करिए परचेज कंसिडरेशन का। सबसे पहले डिसाइड हो गया कि इक्विटी शेयर कैपिटल देंगे, और मैंने बोला तुम्हारी कंपनी के कितने शेयर है ले आओ। उसने बोला भैया शेयर्स कैपिटल कहाँ गया भाई, ये है बीस, बीस लाख है, दो लाख है, दो लाख रुपए के शेयर हैं हमारे, और सौ के हिसाब से तो देखा जाए तो दो हजार शेयर हैं। मैंने बोला कोई बात नहीं, पाँच शेयर के बदले मैं तुम्हें कितने दे दूँगा, आठ। और भाई तुम्हें कौन सी कंपनी के शेयर मिलेंगे, मेरी कंपनी के शेयर मिलेंगे, और मेरी कंपनी का शेयर का वैल्यू भी सौ रुपए है, तो मल्टीप्लाई बाय सौ कितने हो गए, तीन लाख। ये तो तुम्हें शेयर मिल गया, देखो दो लाख का था, मैं तीन बीस का तो शेयर ही दे रहा हूँ। और भाई प्रेफरेंस शेयर जो भी है उस प्रेफरेंस शेयर को पंद्रह, कितने सेम प्रेफरेंस शेयर दोनों कंपनी में ही है, तो वही प्रेफरेंस शेयर तुम्हें दे देंगे, यानी दो लाख का पहले था और दो लाख का और ले लो प्रेफरेंस शेयर, कोई बात नहीं। तो preference share capital same number of, तो पाँच लाख बीस हजार that is purchase consideration, कोई दिक्कत नहीं। चलिए अब आ जाते हैं, एक वैसे पीछे जनरल एंट्री करना भूल गया, लेकिन कोई बात नहीं, यहाँ कर लो। अब करते हैं जनरल एंट्री। भाई बुला लो, किसको बुला लो पैसे देने के लिए, लिक्विडेटर को। Business purchase account debit to liquidator. भैया लिक्विडेटर कितने पैसे मिलेंगे, पांच बीस। सर बीइंग क्या होगा, लिक्विडेटर अमाउंट ड्यू, मैं बीइंग में लिख देता हूं। हालाँकि इस लेवल पे बीइंग आप एक क्वेश्चंस करें ना तो प्रॉपर बीइंग करके करें, उसके बाद एग्जाम में तो लिख ही सकते हो बीइंग। अब क्या करें, हम सारे एसेट्स खरीद लें, इसके ले लिया जाए सारे एसेट्स, चलो ले लेते हैं भाई। तुम्हारे सारे एसेट्स लेने जा रहे हैं, लेकिन ध्यान रहे कुछ एसेट्स के ऊपर इन्होंने कुछ फरमाइश करी है, और कौन से एसेट्स पे कहता है कि फॉलोइंग फिक्स एसेट्स, एक इसके ऊपर इसकी अच्छा फिक्स एसेट्स का मतलब सब, ये भी ये भी, इन दोनों को हम लेंगे, लेकिन more than the book value, book value से ज्यादा पे। लेकिन किस कंपनी की खरीदने की बात कर रहे हैं साहब? इस कंपनी की, कहीं इस कंपनी की मत ले लेना, अपनी कंपनी की खुद मत खरीद लेना कहीं। आप किस कंपनी की खरीदोगे? सेलर कंपनी की खरीदोगे। तो सेलर कंपनी तुम्हारे लेने जा रहे हैं फिक्स एसेट, जिसके अंदर क्या है? Land and building account debit. और क्या है भाई तुम्हारे पास? प्लांट एंड मशीनरी। और क्या है भाई? यही दोनों दस percent above the book value, तो एक चालीस का दस परसेंट चौदह हजार, तो एक लाख चौवन हजार। और दो साठ का छब्बीस हजार हो जाएगा, तो दो लाख छियासी हजार। समझ में आया ये वैल्यू? दस परसेंट एड ऑन कर दिया। कहाँ कह रहा है सर ये बात? ये हटा देते हैं एक बार, साफ कर देते हैं आपके लिए। ये देखो, ये कह रहा है all assets and liability Sushma taken over, सब ले लो एक्सेप्ट फिक्स एसेट्स को दस परसेंट ऊपर लो, more than the book value. Stock को एक चौवालीस में ले लो। ओके भाई साहब, स्टॉक अकाउंट डेबिट, स्टॉक का वैल्यू दे रखा था, एक चौवालीस में लो। और यहां से काटते भी जाते हैं, ये ना पता चले हमें, यहां से कट करते भी जाएंगे। ये भाई साहब कट, ये भाई साहब कट, स्टॉक कट। और क्या है? डेटर एक पच्चीस, एक लाख पच्चीस हजार। भाई डेटर कहाँ है? ये भी कट, इसका इधर काटना है, इधर से नहीं काटना ना, इसका भी तो है ही। अब इसके बाद क्या है? बी आर, भाई बी आर की भी वैल्यूएशन इक्यासी हजार। और क्या है भाई? बी आर भी कट, बैंक का बैलेंस, तो बैंक का थोड़ी वैल्यूएशन लगा सकता है ये। कितने बैंक है? और टू, सारी लाइबिलिटी ले लेंगे। ठीक है भाई साहब, अब लाइबिलिटी को पहले चेक तो करो। ये तो लाइबिलिटी का पार्ट नहीं है, ये भी लाइबिलिटी का पार्ट नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है। अब ये आ गया, ये लाइबिलिटी का पार्ट है। तो भाई लाइबिलिटी इसका डिबेंचर आ गया, टेन परसेंट डिबेंचर। कितने? अब current liability, provision, sundry creditor, ये आ गया सन्ड्री क्रेडिटर।
कितने हैं? और लास्ट में क्या लिखेंगे? परचेज कंसीडरेशन जो है पांच लाख। अब डिफरेंस निकालेंगे, निकालिए डिफरेंस सबको टोटल करके, डेबिट या क्रेडिट। बच्चा कह रहा है सर पांच आठ दस कैसे हुआ, दो हजार आया नंबर, अभी बता देंगे। चलो रेगुलर चल रही है सुबह भी और शाम को भी। गुडविल चालीस पक्का? बच्चे कह रहे हैं सर लॉक कर दिया जाए, गुडविल चालीस आया। गुडविल अकाउंट डेबिट, अरे मिटा दिया जाए, साफ सुथरा क्वेश्चन दिखता रहेगा। आगे कहता है एक्सपोर्ट रिजर्व को मेंटेन करो, तो एक्सपोर्ट रिजर्व को मेंटेन करना है। और एक कहता है डिबेंचर को डिस्चार्ज कर दो और बदले में पंद्रह परसेंट सेम डिबेंचर दो। कहता है debenture holder of Sushma limited are discharge by the Sushma limited, Sushma limited are discharge by the Sushma limited by issue equal number of debenture. ये गलती हो गया, दोनों जगह सुषमा कैसे आ सकती है? एक है सुबह लिमिटेड, मैं तो गलत नहीं पढ़ रहा, हाँ ये सुबह होगी, ठीक है। सुबह लिमिटेड ने डिस्चार्ज किया, बोला भैया जितने डिबेंचर थे उतने ही नंबर मिलेंगे, बस रेट बढ़ा रहे हैं। तो पहले भाई तेरे कितने डिबेंचर थे, एक बीस के, सौ रुपए वाले थे, तो नंबर बता दो। एक बच्चा पूछ रहा था कैसे आया, तो देखो मैंने नंबर पहले निकाला था दो हजार ऐसे करके ही, सौ तो कितने आ गए, यानी बारह सौ डिबेंचर देंगे। तो पुराने डिबेंचर को हम क्या करेंगे, इसके डिबेंचर को डिस्चार्ज करेंगे। तो अब तो ये मेरी लाइबिलिटी है ना इस एंट्री के मुताबिक, अब मेरी ये लाइबिलिटी खत्म हो जाएगी, डिबेंचर को डेबिट कर देंगे और नए वाला डिबेंचर अपने लाइबिलिटी एक और बना लेंगे। तो एक और एंट्री जो करने जा रहे हैं वो क्या करेंगे, ten percent debenture account debit to कितने परसेंट दे रहे थे, पंद्रह परसेंट डिबेंचर, एक लाख बीस हजार, बात खत्म। ये एंट्री मैं पीछे करना भूल गया था डिबेंचर डिस्चार्ज का, वो मैंने यहां कर दिया। और ये बहुत सिंपल सी एंट्री है, क्या हुआ ये देखो, सबसे पहले समझो, अभी इस एंट्री तक मेरे ऊपर कर्जा है दस परसेंट डिबेंचर। अब ये कर्जा स्विच करना चाहता हूं, इस खत्म करके कोई और नाम रखना चाहता हूं, तो खत्म करने के लिए इसको डेबिट करोगे और जो नाम रखना चाहते हो एक लाइबिलिटी और क्रिएट करोगे क्रेडिट से। तो यहां पे क्या हुआ सर, टेन परसेंट डिबेंचर खत्म हो गया पुराना, अब नया डिबेंचर आ गया एक लाख बीस हजार का। तो बीइंग लिख दो, क्या लिखोगे sir being? Debenture discharge by Shubha limited. इस एंट्री में किसी को परेशानी? एक एक्सपोर्ट रिजर्व वाली करनी है ना, याद है सर क्या था? Amalgamation adjustment account debit to export reserve. अब सर दोनों जगह है तो हम तो सेलर वाले का लेंगे। कहां गया एक्सपोर्ट रिजर्व बीस हजार, बताइए समझ में आया? यानी उस कंपनी के सारे एसेट्स ले लिए, लाइबिलिटी ले लिए, सब कुछ हो गया काम, यानी बुक्स ऑफ बायर खत्म। जो मैंने बताया था लिक्विडेशन एक्सपेंस वाला, बताया ही नहीं सवाल में लिक्विडेशन एक्सपेंस, तो मान लेंगे होगा ही नहीं भाई। अब बनाएंगे बैलेंस शीट। अब जो बैलेंस शीट बनेगा ना, दोनों कंपनी के एसेट्स मिल जाएंगे, दोनों कंपनी के लाइबिलिटी मिल जाएंगे, रिजर्व नहीं मिलने वाले, दोनों कंपनी रिजर्व नहीं मिलेगा। तो अब मेन काम है इसका बैलेंस शीट प्रिपेयर कर देते हैं। तो बड़े सिंपल तरीके से बैलेंस शीट बनाइए। और मैंने रिकंस्ट्रक्शन के टाइम पे आपको बैलेंस शीट का फॉर्मेट भेजा था, जिसने याद नहीं करा उसके ऊपर मुसीबत, और जिसने उसको याद किया देखना चाहिए था आपको, तो कोई बात नहीं। तो देखिए बैलेंस शीट में कितना समय लगता है, जो भी एक डेढ़ घंटा लग जाए लग जाएगा, क्योंकि इस क्वेश्चन को अधूरा छोड़ने का फायदा नहीं है ना। ये रहा, ये रहा, यहां पे नोट, अमाउंट, कौन बच्चा बताएगा ये बैलेंस शीट किसका बन रहा है, बायर का या सेलर का? बायर का बनेगा बैलेंस शीट, और बायर के बैलेंस शीट में सेलर वाले एसेट्स और लाइबिलिटी को इनकॉर्पोरेट कर देंगे। सेलर की बैलेंस शीट बनेगा नहीं, सेलर का बैलेंस शीट को खत्म करेंगे वो जब सेलर के बुक्स ऑफ अकाउंट को बनाएंगे। अभी सिर्फ हम आज बायर के बुक्स ऑफ अकाउंट सीख रहे हैं, कल सेलर के बुक्स ऑफ अकाउंट भी सीखेंगे। चलिए सर, पहला पार्ट और बैलेंस शीट पता है कौन से बनेगा? न्यू बैलेंस शीट, ठीक है, नए वाले शेड्यूल थ्री वाला बनाना। अब मैं पहले एक बार सवाल को ना देख लूं कि भाई साहब बैलेंस शीट में क्या-क्या बनाने लायक है। शेयर कैपिटल में ये सब आ जाएगा, रिजर्व एंड सरप्लस में ये आ जाएगा, डिबेंचर लॉन्ग टर्म बोरोइंग में आ जाएगा, करंट लाइबिलिटी में बस एक सन्ड्री क्रेडिटर बनेगा, यानी छोटा सा ही बनने वाला है। तो मेरे को आइडिया लग गया, तो मैं फटाफट देखो कैसे बनाता हूँ। बड़े छोटा सा बैलेंस शीट बनने वाला है। Number one, share holder fund, A part share capital, B part reserve and surplus, short form में। Number two, non current liability, underline कर देते हैं। चलिए, अरे अरे नॉन करंट लाइबिलिटी आ जाइए। नॉन करंट लाइबिलिटी में क्या आएगा? ए पार्ट सिर्फ long term, long term borrowing, और कुछ है नहीं इसमें। आ जाते हैं नंबर थ्री, करंट लाइबिलिटी, इसमें भी क्या है हमारा, सिर्फ ए पार्ट आएगा। करंट लाइबिलिटी में देखा जाए तो भैया क्या है, एच सन्ड्री क्रेडिटर है, तो सन्ड्री क्रेडिटर किसका पार्ट होता है? ट्रेड, ट्रेड पेबल का। चलिए टोटल सर, इसके लिए नोट नंबर वन जाएगा, इसके लिए नोट नंबर टू जाएगा, इसके लिए नोट नंबर थ्री जाएगा, इसके लिए नोट नंबर चार जाएगा।
मैं उन बच्चों को कहना चाहूंगा जो बच्चे ना, बहुत सारे बच्चे ऐसा सोच रहे हैं कि अभी पढ़ लेंगे, अभी टाइम है जून जुलाई में, उनको बाद में बहुत दिक्कत होगी। और वो जो बच्चे पढ़ रहे हैं सिर्फ वही समझ सकते हैं उसको। चलिए फर्स्ट पार्ट हमारा आएगा फिक्स एसेट्स, यानी नॉन करंट एसेट्स आएगा। इसके अंदर आ जाता है भाई साहब फिक्स एसेट्स, इसके अंदर आ जाता है पीपीई, और क्या निकला था, गुडविल भी निकला था ना। नंबर दो आ जाएगा इंटेंजिबल एसेट्स, और एक आ जाएगा हमारा नॉन करंट। और करंट एसेट्स में क्या क्या, एक बार एसेट्स को भी देख लें सर। प्लांट एंड मशीनरी चला जाएगा पीपी में, land and building, current assets में स्टॉक, आपका इन्वेंट्री बन जाएगा, debtor, trade receivable, bank cash and cash equivalent. Third part current investment था कहां? हाँ तो नॉन करंट एसेट्स लिखा है, दो बार लिखा है। अच्छा, अदर नॉन करंट एसेट्स होगा, अदर आ जाएगा। एक्सपोर्ट रिजर्व डालना है ना मेरे को यहाँ पे, इसको इधर कर देते हैं, मिटाई देते हैं, अदर आ जाएगा। करंट एसेट्स में पहला क्या आएगा, इन्वेंट्री, दूसरा क्या आएगा, तीसरा क्या आएगा,
Then other current current
ठीक है। इस सबको ना एक कलर कर देते हैं, थोड़ा फॉर्मेटिंग खराब सी लग रही है मेरे को, तो इसको वाइट, इस सबको भी वाइट, और सब जगह एक जैसा रहना चाहिए ना। इसको भी वाइट, इसको भी वाइट, इसको वाइट, सर अगर इन्वेस्टमेंट गिवन हो तो एक इन्वेस्टमेंट का ही बन जाएगा। डिस्चार्ज की एंट्री दिखा दीजिए, डिस्चार्ज, पीसी डिस्चार्ज अभी आएंगे पीछे सारा दिखाएंगे क्योंकि एंट्री तो वहीं से मर्ज होगा। नोट्स की बात करें, चार के बाद इसको नंबर पांच मिल जाएगा, छठे में कुछ है नहीं, डायरेक्ट लिख देंगे। इसको सात नहीं छः, और इसको सात और इसको आठ, आठ नोट बनाने हैं। देखो बना पाएंगे कि नहीं बना पाएंगे। थोड़ा शॉर्ट फॉर्म यूज करूंगा मैं। नोट नंबर वन, भाई पानी मत पियो, पानी बाद में पी लेना, पहले इधर देख लो, नहीं तो समझ नहीं आए तो वैसे पानी पीते रह जाओगे बस। प्यास का क्या है, वो तो हमेशा लगता है, पर क्लास नहीं होगी ये दोबारा। चलिए अब हमें इक्विटी शेयर ना करना कैसे है कि सामने वाले का इक्विटी शेयर और अपनी कंपनी का इक्विटी शेयर दोनों को जोड़ने वाले। तो मैं यहां पे इक्विटी शेयर नोट नंबर वन लिख रहा हूं, मैं ना ये रफली बना रहा हूं, इसका एक्चुअल फॉर्मेटिंग ना मैं टेन ईयर में भी डाल चुका हूं मैं, और एक्चुअल फॉर्मेटिंग जो हमने फॉर्मेट में किया था वो करेंगे क्योंकि मेरे पास स्पेस की कमी है। मैं सिर्फ आपको रफली सिखा रहा हूं कि कैसे बैलेंस शीट बनने वाला है, ठीक है। तो मैं यहां पे ले लूंगा पहले इक्विटी शेयर कैपिटल, ब्रैकेट में मैं लिख रहा हूं बी, बी का मतलब बायर कंपनी का, और इक्विटी शेयर कैपिटल जो कि हम दे रहे हैं सेलर कंपनी को, ठीक है, बी और एस ऐसे डिनोट कर दूंगा। तो भाई साहब बायर कंपनी का इक्विटी शेयर कितने का है, बायर कंपनी का इक्विटी शेयर कितने का है, पांच लाख रुपए का है, और सेलर कंपनी का इक्विटी शेयर कितना है, कितना है, कितना है, तीन बीस का है। ये जोड़ेंगे तो आ जाइए पांच लाख और तीन लाख, बस और तो है नहीं इक्विटी, आठ बीस। अब प्रेफरेंस शेयर पे आ जाते हैं सर। प्रेफरेंस शेयर कैपिटल ये बायर कंपनी का और preference share capital seller company का, तो दोनों का ही दो दो लाख था सर, चार लाख, तो बारह लाख। ये नोट नंबर वन हो गया, एक साथ डाल देंगे नोट, नोट नंबर वन में लिख ही देते हैं, आपके सामने ही है ना।
समझे? अगले पॉइंट पे आ जाते हैं सर। सर डन, काट दो अब इसको, किसी काम का नहीं है, डन हो गया ये। अब रिजर्व, भैया उसका रिजर्व तो ले नहीं सकते हम, अपना अपना रिजर्व तो लिखेंगे ही लिखेंगे। उसके रिजर्व में सिर्फ एक रिजर्व उठाना है, एक्सपोर्ट रिजर्व, ठीक है। तो अपने रिजर्व को ले लेते हैं, revaluation reserve, export reserve, general reserve, बस तीन है। रिवैल्यूएशन रिजर्व नहीं, रिजर्व एंड सरप्लस भी है। चलिए आ जाइए नोट नंबर टू, यहां बनाते हैं note number two. Note number two ये है हमारा शेयर कैपिटल, और note number two reserve and surplus. <coughs> चलिए सर, क्या क्या था? रिजर्व एंड सरप्लस था, और क्या था बताओ? रिजर्व एंड सरप्लस, अच्छा रिजर्व एंड सरप्लस के अंदर ही है, रिवैल्यूएशन रिजर्व था। अरे कहां पहुंच गए हम, बहुत पीछे आ गए। रिजर्व एंड सरप्लस के अंदर था रिवैल्यूएशन रिजर्व, और एक क्या था, कितने का था रिवैल्यूएशन रिजर्व? बीस, और एक्सपोर्ट प्रॉफिट चालीस। एक्सपोर्ट क्या है चालीस, तो अपने किसके अपने और सेलर के भी ये पूरे ही होंगे ना। और इसका भी जनरल रिजर्व था, ये वाला नहीं लेना, ध्यान रखना। एक्सपोर्ट रिजर्व ले लिया, जनरल रिजर्व अपनी वाले लेने, जनरल दो लाख रुपए का जनरल रिजर्व, जनरल रिजर्व। अगर कैपिटल रिजर्व निकलता ना, वो सेकंड वाली एंट्री याद होगी, सेकंड वाली एंट्री से, तो वो भी यहां आ जाता, ठीक है। बताइए कितने हो गए सर? बीस हजार, बीस चालीस साठ, बीस अस्सी, दो लाख। तो नोट नंबर टू में लिख ही देते हैं। अब long term borrowing, long term borrowing में डिबेंचर ही था, यहां लिख देते हैं note number three, long term borrowing no, इसके अंदर सिर्फ एक था, कितने? Fifteen percent debenture. Journal entry में देखो सर, इस कंपनी में डिबेंचर है ही नहीं, दूसरी कंपनी के डिबेंचर एक लाख बीस हजार रुपए के, फिफ्टीन परसेंट बन गए डिबेंचर, तो एक लाख बीस हजार।
एक लाख बीस हजार। Trade payable note number, note number तीन के बाद नोट नंबर चार, ट्रेड पेबल एक ही का है सर। ट्रेड पेबल दोनों में एक साठ और बीस दोनों लेना पड़ेगा हमें। तो क्रेडिटर ये बायर का और ये सेलर का कितने थे, एक और एक और दो लाख है जी हाँ, दो लाख, तीन लाख, चलिए तीन लाख साठ हजार। अब इसका टोटल, और बस आप ये मनोकामना करिए कि दोनों का टोटल मैच हो। चलिए sir note number five, note number five किसका है, पीपीई, पीपीई इधर करते हैं नोट नंबर फाइव, पीपीई क्या था हमारा नोट नंबर फाइव में, प्लांट एंड मशीनरी, और ये बायर का भी है, प्लांट एंड मशीनरी सेलर का भी है, लैंड एंड बिल्डिंग ये बायर का भी था और लैंड एंड बिल्डिंग सेलर का भी है। अब देखिए साहब, अपनी वाली वैल्यू तो अपनी ही रखेंगे, लैंड एंड बिल्डिंग में दो बीस और चार बीस, अपनी वाली में तो अपने ही रखेंगे, लैंड एंड बिल्डिंग में और यहां चार बीस। अभी देखते जाइए, देखते अब नहीं गलत आ गया, ये बायर में जाएगा और ये भी बायर में जाएगा, ठीक है ना। बायर बायर का तो अपना ले लिया हमने, जिसको नहीं दिख रहा मैं इसको थोड़ा इधर कर देता हूं, ठीक है, अब दिख जाएगा। आगे आ जाते हैं। अब भाई सेलर का लैंड एंड बिल्डिंग तो ये लिया ही नहीं मैंने। सेलर का लैंड एंड बिल्डिंग एक चौवन और दो छियासी है, एक चौवन दो छियासी, तो टू एटी सिक्स ये हो गया। मैं अलग पेन भी यूज कर लेता हूं। अरे सर टू एटी सिक्स ये हो गया और वन फिफ्टी फोर ये हो गया। अब जाके कहीं बना इंटेंजिबल एसेट्स। टोटल क्या होता है करिए, टोटल क्या होता है दो लाख बीस हजार, two eighty six two one fifty four, दस लाख अस्सी हजार। चलिए साहब दस लाख अस्सी हजार, समझ में आई बात आपको? ठीक है, अब आ जाते हैं क्या, इंटेंजिबल एसेट्स। इंटेंजिबल एसेट्स तो भाई इसके अंदर तो था ही नहीं, बस जनरल एंट्री के अंदर एक निकल गया हमारा चालीस हजार, तो डायरेक्ट लिख दो गुडविल, डायरेक्ट लिख दो गुडविल, और ये लिख दो चालीस हजार। अब आ जाते हैं inventory, note number, note number छह, इन्वेंट्रीज। सर इन्वेंट्री में क्या क्या है, चलिए देखते हैं भाई। तेरा इन्वेंट्री कितना है, दो नब्बे, और मेरा इन्वेंट्री तो कुछ और है, एक चौवालीस, दो नब्बे बायर का तो है, और इन्वेंट्री सेलर का है एक, जोड़ लीजिए चार लाख चौबीस या चौंतीस, थर्टी फोर। चलिए आ जाइए इन्वेंट्री, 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 चार लाख चौंतीस हजार। यहां बड़े हैवी हैवी अमाउंट आ रहे हैं, क्या बात है। चलो वहां बारह लाख तो अकेला वो भी है। नोट नंबर सेवन, सेवन किसके लिए भाई साहब, ट्रेड रिसीवेबल। तुम्हारे बी आर एक तीस और बीस, सॉरी डेटर पहले लेंगे ना, डेटर ले लेते हैं और बी आर ले लेते हैं, एक तीस, एक बीस और एक तीस। तो पहले साहब डेटर, डेटर बायर का एक, साहब डेटर सेलर का देखेंगे अभी क्या है, बी आर बायर का एक लाख। चलिए सेलर वाले का तो भैया रिवैल्यूएशन हो गया, तो जनरल एंट्री के अंदर ये रहा एक पच्चीस और एटी वन, एक पच्चीस और एटी वन, टोटल करिए चार लाख छप्पन हजार, चार लाख छप्पन हजार। Last cash and cash equivalent, last cash and cash equivalent note number आठ। Sir cash and cash equivalent देखिए कहां है, बस एक बैंक बीस और दस, ये थोड़ी ना बदला है, तो बैंक का बैलेंस बायर और बैंक सेलर बीस और दस, अरे कहां चले गए, तीस।
चलिए अब वो टाइम आ गया है जब अपने आप को चेक किया जाए। मिसमैच हो गया कितने से?
सर ऊपर का कम आ रहा है उन्नीस अस्सी और इधर का आ रहा है
अभी एक्सपोर्ट रिजर्व भी रह गया भाई साहब यहाँ पे अदर करंट में,
तो बढ़ गया।
उसको बढ़ने दीजिए। कितने तो चालीस था ना, बीस। चलिए अब देख लेते हैं क्या कुछ भूल तो नहीं गई। बारह लाख बीस हजार, दो लाख अस्सी हजार। रिजर्व एंड सरप्लस ठीक है या कम लग रहा है? यही अब क्या करें, एक बीस तीन साठ, ग्यारह उन्नीस लाख अस्सी हजार।
और ये आ रहा है बीस लाख साठ हज़ार।
अभी रुक जाइए, ये बीस साठ अभी ढूंढ लेते हैं। अस्सी हजार का दिख नहीं रहा। अब अस्सी हजार का क्या था देख लेते हैं फटाफट, कुछ रह तो नहीं गया। अस्सी हजार, अस्सी हजार, अस्सी हजार, कोई एसेट्स लेना भूल गए हो। बी आर इकतीस ये रहा, मिला, चलो मिल गया, मिल गया, बहुत जल्दी मिल गया। एक और बन गया यहाँ, ये सेलर का है, ये बायर। बस यही गलती आप कर दोगे एग्जाम में, इसको दो लाख कर देते। अब ये हो जाएगा बीस लाख। मैच।
यस सर।
ये बायर का पूरा कार्यक्रम खत्म, अब सेलर का स्टार्ट होगा इसके बाद। बायर का खत्म हो गया ना, देखो बायर का क्या क्या करा, सोचना ध्यान से। बायर का परचेज कंसिडरेशन निकाल लिया, बायर का जनरल एंट्री कर दिया, बायर का बैलेंस शीट, बायर तो चला जाएगा, मैंने खरीद लिया भाई। अब लिक्विडेटर का काम स्टार्ट होगा, फ्री में थोड़ी पैसे लेगा वो। अब सेलर का रियलाइजेशन बनाएगा, सेलर का शेयर कैपिटल अकाउंट बनाएगा, सेलर का वो कैश अकाउंट बनाएगा, जैसे कि हम बनाते थे। पार्टनर्स कैपिटल तो बनेगा नहीं, यहाँ कैपिटल अकाउंट बन जाएगा, शेयर कैपिटल। वहाँ तीन अकाउंट बनता था, रियलाइजेशन, पार्टनर्स कैपिटल और बैंक। यहाँ पे भी बनेगा रियलाइजेशन, पार्टनर्स कैपिटल नहीं बनेगा।
इक्विटी शेयर कैपिटल अकाउंट बनेगा। और क्या बन जाएगा? बैंक। उसके साथ साथ वहाँ पे जो अलग अकाउंट बनते थे यहाँ पे भी बन जाएँगे। और उसके साथ साथ फिर सेलर की भी जर्नल एंट्री कर लेंगे हम। यानी सेलर में दो काम है, एक उसका लेजर बनाना और एक जर्नल एंट्री। अगर ये सारी चीजें आप सीख लेते हो तो आप समझ जाओ आपको रफली आइडिया हो गया कि amalgamation कैसे होता है दोनों साइड से, ठीक है ना। क्योंकि इसके अंदर मेन क्या है, एडजस्टमेंट सिखाना। पहले ये जो सीख के आप क्या सोच रहे हो, ऐसा सोचेगा चल भाई एडजस्टमेंट खत्म हो गया अब तो छोड़ देते हैं, नहीं, ये एंट्री सिर्फ सिखा रहा है कि एडजस्टमेंट को इनकॉर्पोरेट कैसे किया जाता है। अब इसके बाद सिंपल सिंपल ट्रांजेक्शन को कैसे किया जाता है, इसके बाद मैं सिखाऊँगा इसके डिफरेंट डिफरेंट अलग अलग लैंग्वेज के क्या एडजस्टमेंट, जैसे दोनों प्रॉफिट एक्सचेंज हो जाए या फिर आपका इन्वेस्टमेंट हो जाए या फिर आपका इंटर स्टॉक होल्डिंग हो गया, तो एडवांस लेवल पे ही कराऊँगा, ऐसा नहीं कि कम करेंगे, तो वो सारा करेंगे धीरे धीरे। तो बताइए सर कितने मार्क्स का आएगा? मात्र पंद्रह नंबर या दस नंबर का आएगा। लेकिन कॉर्पोरेट के पेपर में बच्चा सोचता है कि पाँच नंबर आ जाए, मतलब एक एक नंबर करके इकट्ठा करता है कॉर्पोरेट के पेपर में। और मेरे से ज्यादा अपने सीनियर से पूछिए, वो कॉर्पोरेट अकाउंट गिफ्ट में लेके बैठे हैं अपने साथ, और वो छठे सेमेस्टर में आ गए हैं और छठे सेमेस्टर में सोच रहे हैं कि यार कॉर्पोरेट का पेपर देना है, पास नहीं हुए तो एक साल पूरा खराब होगा। भाई साहब जो बच्चे अभी चार सेमेस्टर दो सेमेस्टर जो भी हैं, ध्यान रखिएगा इस पेपर को निकाल लीजिए, नहीं तो आपका पूरा साल बर्बाद कर देगा आगे ले जाके। ये इस पेपर को निकालने का सबसे आसान तरीका है प्रैक्टिस एंड प्रैक्टिस, और कुछ भी नहीं। आप सोचोगे ना कि शॉर्टकट में निकल जाए, तो ये शॉर्टकट निकलने नहीं देगा आपको कहीं से कहीं तक, और आगे चल के प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। दूसरी बात सर, इस क्वेश्चन में एक घंटे लग जाएँगे। अरे एक घंटे कैसे लग जाएँगे? एग्जामिनर पाँच नंबर का बच्चों का कहना है सर ऐसे सवाल में तो एक घंटे लग सकते हैं। भाई एक घंटे कैसे लग सकते हैं? मैंने अगर एग्जामिनर ने पीसी पूछ लिया, अगर एग्जामिनर ने सिर्फ पूछ लिया बायर का बुक्स, एग्जामिनर ने पूछ लिया बायर्स की बैलेंस शीट, तो कोई एक पूछेगा, ऐसा नहीं कि सब पूछ लेगा वो, लेकिन आना आपको सारा ही चाहिए ना, सिंपल सी बात है। वो कोई एक पूछ लेगा वो। जैसे लास्ट ईयर पूछा गया था पीसी निकालो, लास्ट ईयर के पेपर में देखोगे तो आया था क्या पीसी निकालो। देखिए लास्ट ईयर के क्वेश्चन में क्या था, दस नंबर का सवाल आया, परचेज कंसिडरेशन निकाल लीजिए और लिक्विडेटर को जो डिस्चार्ज करेंगे उसकी एंट्री कर दीजिए, बस खत्म हो गया। लास्ट ईयर आया था। सेकंड सेमेस्टर के जो बच्चे हैं उनका टेन ईयर आ गया है। मार्केट में नियर बाय शॉप पे जाके आप कहीं भी जा सकते हैं, बुक शॉप जो भी आपके नियर बाय है, किताब की दुकान पे जाना है, और वहाँ से आप बोल सकते हो कि सर टेन ईयर दे दो। शिवदास का टेन ईयर राइटर है, जो बच्चे दिल्ली के बाहर वाले पढ़ते हैं, अदर यूनिवर्सिटी वाले पढ़ते हैं, उनको मैं कॉन्टैक्ट नंबर दे देता हूं, वो वहाँ पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सर कौन सा कॉन्टैक्ट नंबर देंगे आप? मैं जो आप बुक कर सकते हो उसको। तो टेन ईयर की बात करें, और सर टेन ईयर की खास बात क्या है, बहुत बोलोगे सर ये मोटी टेन ईयर होगी, मोटी टेन ईयर नहीं, मैंने बनवाया बुक। अब इसके अंदर मैं सोच रहा था बनाते बनाते ना ये 500 पेज से ऊपर का चला गया। फिर पब्लिशर कहने लग गए साहब ये इतना महँगा करेंगे बच्चे खरीदेंगे कैसे, बच्चों के ऊपर बर्डन पड़ेगा। तो मैंने क्या करा इस वाले टेन ईयर के अंदर मुझे और भी क्वेश्चन कराने हैं, क्योंकि मुझे एग्जाम के अंदर ऐसा नहीं सुनना चाहता मैं कि सर पेपर टफ आ गया था। मैं ये जानना चाहता हूं कि मैंने सब कराया था और बच्चे बोले मैं नहीं करके आया, ये मेरे लिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और अगर बच्चे ऐसे कहते हैं कि सर पेपर में कुछ आया ही नहीं, इतना सारा करके गए थे, तो वो मेरे लिए थोड़ा सा दुख की बात है। बोले बच्चे सर आपने करा तो सब दिया था लेकिन हमारी प्रैक्टिस नहीं थी और पेपर छूट गया, तो मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता। अब देखिए आप इसके अंदर एक्स्ट्रा क्वेश्चन, एक्स्ट्रा क्वेश्चन के लिए क्यूआर कोड दे दिया है, जिसके अंदर amalgamation के इसके अंदर मैंने ऑलरेडी दस क्वेश्चन दिए हैं। अब जैसे जैसे एक्स्ट्रा क्वेश्चन होगा दस क्वेश्चन पंद्रह क्वेश्चन मेरे को जितने भी डालने होंगे, तो बुक तो ये चार सौ पेज की है जो कि मार्केट में नियर बाय आपको एक सौ नब्बे रुपए के आसपास मिल जाएगा। और एक्स्ट्रा क्वेश्चन के लिए मैंने क्यूआर कोड भी दे दिया है जो कि अपलोड हो जाएंगे हर चैप्टर के, और वो एक्स्ट्रा क्वेश्चन आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। और उन एक्स्ट्रा क्वेश्चन को भी मैं यहाँ पे करा दूंगा ताकि आपकी प्रैक्टिस क्या हो जाए और ज्यादा हो जाए। हमें इसको एग्जाम के लेवल पे लेके जाना है। पहले हम बेसिक बेसिक चीजें खत्म कर लें और जितनी जल्दी खत्म हो जाएगा उतना बेस्ट रहेगा। उसके बाद फिर हम अलग से प्रैक्टिस करेंगे। आपके सारे के सारे टॉपिक, सारे के सारे कॉन्सेप्ट कवर अप है। अगर मैं इस बुक के अंदर बताऊं तो सर शेयर कैपिटल के जो बारहवीं क्लास में किए थे, किताब में भी इतने क्वेश्चन नहीं मिलेंगे जितने मैंने यहां डलवा दिए। सर बाईस क्वेश्चन शेयर कैपिटल के हैं। Amalgamation के देखते हैं कितने डाले। लास्ट चैप्टर amalgamation है। और पास्ट ईयर के पेपर का कुछ बच्चा अभी बोल रहे थे कि सॉल्यूशन दे दो सर पास्ट ईयर के पेपर का, तो मैंने सॉल्यूशन ऑलरेडी इसके अंदर डाल दिए हैं, तो आप वहां से जाके आराम से देख सकते हैं। Amalgamation के पंद्रह क्वेश्चन, तेरह क्वेश्चन amalgamation के और दस से पंद्रह क्वेश्चन और डालूंगा इसके पीडीएफ में। क्यूआर कोड स्कैन करेंगे, शिवदास के वेबसाइट पे चले जाएंगे, एप्लीकेशन पे, और ये सिर्फ अवेलेबल एंड्रॉइड फोन के लिए होगा और वहां पे आपको मिल जाएगा एक्स्ट्रा क्वेश्चंस और उसको प्रैक्टिस। अभी एक भी नहीं डाला है, जैसे जैसे धीरे धीरे चैप्टर होगा मैं इनकॉर्पोरेट करता जाऊंगा। नंबर बता रहा था, नंबर भूल गया, नंबर मैं दे देता हूं। जिनको डायरेक्ट खरीदना है, कहीं भी कोरियर कराना है वो करवा सकते हैं, मैं नंबर दे देता हूं। ग्रीस Seven zero triple one four seven six three zero और मिस्टर ग्रीश नाम है इनका, ठीक है, इनका नाम मिस्टर ग्रीस है, इनको कांटेक्ट कर सकते हैं जो आउट ऑफ दिल्ली वाले हैं, क्योंकि मैं इसी के क्वेश्चंस कराऊँगा और एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी यहाँ डाल दूँगा। बाकी कोई बच्चा किसी यूनिवर्सिटी का फर्क नहीं पड़ता, कॉन्सेप्ट होना चाहिए, अपनी किताब के क्वेश्चन करो, होगा जरूर, ठीक है।